Hi friends, welcome to concept पढ़ाएँगे Sabko सिखाएँगे सीरीज। तो इस वीडियो पे हम समझेंगे base effect के बारे में कि base effect क्या है। ये चीज़ आपने न्यूज़ में कई बार पढ़ा होगा, लेकिन एक छोटा सा कन्फ्यूजन आपके दिमाग में हमेशा रह जाता है कि base effect है क्या। तो देखो, ये एक सिंपल सा इकोनॉमिक Concept है, लेकिन इसको समझने के लिए हमें एक इकोनॉमिक इंडिकेटर का हेल्प लेना है। तो हमने हेल्प लिया inflation का। तो अब आप सोच रहे हो inflation का ही क्यों? तो देखो, inflation किसी भी बैंकिंग एग्जाम या रेगुलेटरी एग्जाम में के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एंड अगर मैं एग्जाम की बात हटा भी दूँ, so it is also a topic that everyone should know, right? So it's not just for the students, it's also for your family. तो अगर आपको लगता है आपके फैमिली मेम्बर को इसको दिखाना चाहिए, obviously please do share. So let's begin. So friends, good morning and welcome to ixamBee. अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लो, क्योंकि इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा। हम हर दिन आपके लिए कुछ ना कुछ Concept लेके आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे कि हमको ये पढ़ना क्यों है, why we are reading it, right? पढ़ने के पीछे आप जो ये समय दोगे, ये समय क्यों दोगे आप? तो देखो, ये कुछ न्यूज़ आर्टिकल्स से मैंने ये वर्ड को उठा के लाया। तो देखो, base effect led fall down does not mean the start of inflation easing cycle. ठीक है, इसका मतलब क्या है? तो अगर आप इस base effect के मतलब को नहीं जानते, आप जब इस न्यूज़ को पढ़ोगे तो आपको ये समझ में नहीं आएगा, राइट? तो इसीलिए मैंने थंबनेल पे लिखा कि इस वजह से आपको न्यूज़ समझ में नहीं आता है। तो फ्रेंड्स, ऐसे Concepts बहुत इंपॉर्टेंट है। This will be a very short video. तो देखो, यहाँ पे भी मनी कंट्रोल का एक आर्टिकल है, उसमें भी इस वर्ड को लिखा गया है, फेवरेबल base effect. तो हमको तो ये पता होना चाहिए base effect क्या है। तो वैसे ही सेम एक दूसरे आर्टिकल में भी लिखा हुआ है base, favourable base. Now what is this base and what is this base effect, let's understand in the next five minutes friends. तो शुरू करते हैं। तो देखो, base effect is used in relation to an economic indicator such as inflation, gdp growth and iip data. ठीक है, तो यहाँ पे हम तीनों का एग्जाम्पल नहीं लेंगे, यहाँ पे तो हम क्या लेंगे, inflation, जैसा कि मैंने लेक्चर के शुरुआत में आपको बोला है। So let us only take inflation and let's understand the topic. तो देखो, inflation काउंट कैसे होता है? ये काउंट होता है ईयर ऑन ईयर। Inflation का मतलब क्या है? A general rise in price. तो मतलब इस साल जो महंगाई है वो पिछले साल के मुकाबले में कितना परसेंटेज ज़्यादा या कितना परसेंटेज कम है। तो इसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं?
ईयर ओवर ईयर मतलब वाई ओ वाई। आपने ये वाला वर्ड भी कई जगह पे लिखा हुआ पाया होगा। अब आप समझ रहे हो कि base effect के बारे में तो मैंने कुछ बताया ही नहीं, तो ऐसा नहीं है। अब हम शुरू करेंगे समझना। तो देखो, the rate of inflation is the change percentage in the price index from one year to another. ये चीज आप समझ गए होंगे, क्योंकि हम जब किसी भी चीज का परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं, ऑब्वियस सी बात है हमको एक कंपैरेटिव पीरियड चाहिए, है ना। कई बार हम बोलते हैं कि आ, आ, हम कि इतने परसेंट से परसेंटेज से ज़्यादा हुआ, इतने परसेंटेज से कम हुआ। यूजुअली हम ये बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, राइट। तो जब हम बोलते हैं ना इतने परसेंटेज से ज़्यादा हुआ है, इसका मतलब हम मनोमन किसी किसी एक पैरामीटर के साथ कंपेयर कर रहे हैं, राइट। तो क्योंकि बात हम यहाँ पे inflation की कर रहे हैं, तो हम कंपेयर किससे करेंगे, हम इंडेक्स से करेंगे। अभी इंडेक्स है क्या, इसको हम आगे समझते हैं। देखो, एक छोटा सा हम क्या बनाते हैं, एक छोटा सा हम टेबल बनाते हैं। तो ये आप ब्लैक वाले टेबल को ध्यान दो। देखो, इसमें ईयर है, प्राइस इंडेक्स है, inflation है। प्राइस इंडेक्स मान के चलो 2012 में कोई भी प्रोडक्ट, सॉरी 2019 में कोई भी प्रोडक्ट का कीमत कितना था, 100 रुपीस था। 2020 में ये चल के 125 हो गया। 2020 से 21 में ये क्या हो गया, 150 रुपये हो गया। एंड 2022 में ये 175 हो गया। तो अगर आपको inflation कैलकुलेट करना है परसेंटेज, ठीक है, ये 25% या ये 20% कैसे आया, इस फॉर्मूला में लगाते हैं price index in current year, ठीक है, इन करंट ईयर हमारा, अच्छा इसका कैलकुलेट 2021 का कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, मैं लिख देता हूं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। 2021 का अगर हम करेंगे तो क्या हो जाएगा, 150 माइनस 125, क्यों? क्योंकि price index in last year मतलब लास्ट ईयर के साथ हम कंपेयर कर रहे हैं, divided by price index in last year कितना है, 125 मल्टीप्लाइड बाई 100। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, 25 अपॉन 125 मल्टीप्लाइड बाई 100। तो ये क्या हो जाएगा, 25 इंटू फाइव, ये 5 से 100 कटेगा, हो जाएगा 20 परसेंटेज। तो ये मिल गया आपको inflation का परसेंटेज 20। ये कैसे आता है, फॉर्मूला में आप बना लगाना सीख गए हो। अब हम base effect की बात करते हैं। देखो base effect बड़ा सिंपल है। बेस मतलब क्या है, डिनोमिनेटर, ये हमने स्कूल में पढ़ा होगा। तो बात यहाँ की कर रहे हैं, ये है, ठीक है, इसको बोलेंगे बेस या इसको बोलेंगे डिनोमिनेटर। तो यहाँ पे हम मैथमेटिकल टर्म को यूज नहीं कर रहे हैं, हम बेस वर्ड को यूज करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अब आपके लिए इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, इसके लिए मैं पूरा सा रब कर देता हूँ।
चलो तो अब समझते हैं 2021 को अब कैलकुलेट करते हैं। अगर आप 2021 को कैलकुलेट करोगे तो देखो अब 21 में ये इंडेक्स कम क्यों हुआ, मतलब देखो आप ये भी सोच सकते हो कि ये ब्लैक वाले में तो सही दिख रहा है, लेकिन ये ब्लू वाले इसमें 100, 125, फिर ऑल ऑफ ए सडन ये प्राइस कम क्यों हो गया। सो लेट अस सपोज कि 2021 में कोविड हिट किया, कोविड के वजह से ये प्राइस घट गया। अब क्यों घटा? देखो कोविड के वजह से क्या हुआ, देश में लॉकडाउन लग गया, लोग घर से नहीं निकल पा रहे थे, तो ऑब्वियस सी बात है लोग कुछ नहीं खरीद रहे थे, मतलब there were supply, right, but there were no demand. तो डिमांड क्रिएट करने के लिए, क्योंकि डिमांड जब तक नहीं क्रिएट होगा तब तक इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं होगा, चीज़ों का प्राइस को गिराया गया, प्राइस को कम किया गया, टैक्सेस को कम किया गया, राइट, जिस वजह से जो प्राइस इंडेक्स है वो गिर गया। तो प्राइस इंडेक्स अभी कितना है, 80 है। तो अगर 2022 में सब नॉर्मल हो गया तो inflation अपनी जगह पे आ गया। अब जब सब नॉर्मल है तब प्राइस क्यों कम रहेगा, तब तो प्राइस चीज़ों का बढ़ेगा, टैक्स भी बढ़ जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट को लॉस है टैक्स कम करने से। उसके बाद जो एक्स्ट्रा डिमांड क्रिएट करने के लिए प्राइजेस को कम किया गया था, अब वो लॉस को कवर करने के लिए प्राइजेस को बढ़ाया जाएगा, राइट। तो ये नॉर्मल हो गया 130, क्योंकि आप, आप कंपेयर करो, ऐसा नहीं है कि प्राइस बढ़ा है, आप कंपेयर करो 100, 125, यहाँ पे प्रोबेबली है ना, आ, मान के चलो 130 होता, यहाँ पे 150 होता। अब क्योंकि यहाँ पे लॉकडाउन था, बंद था सब कुछ, तो ये 130 नेक्स्ट वाले साल में हुआ। तो अब आप इस फॉर्मूला में 2022 का कैलकुलेशन करते हैं, ठीक है, 2022 का कैलकुलेशन करते हैं। Price index in current year कितना है करंट ईयर में 130 माइनस पिछले साल कितना है 80 अपॉन 80 मल्टीप्लाइड बाई 100। आप जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा 62.5%। अब आप इंडेक्स को देखो, इंडेक्स के हिसाब से inflation सही है, मतलब कोई बहुत बड़ा inflation नहीं आया है, लेकिन आप परसेंटेज टर्म्स में देखो तो आप डर जाओगे कि अरे बाप रे 62.5% इंटरेस्ट है। इसी को बोलते हैं लो base effect या base effect, मतलब जो पिछले साल का इंडेक्स है उसके गिर जाने के वजह से जब डेटा नॉर्मल हो जाता है तब जो परसेंटेज है वो बढ़ के आता है। सो, ये जो बढ़ के आया है ना, तो ये किस लिए आया है, ये बिकॉज ऑफ base effect आया है। I hope I was able to explain you well. इसके बाद भी आपको कुछ अगर डाउट रह जाता है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करो ताकि आपको उस तरीके का न्यूज़ समझ में आए। तो देखो जो दिसंबर का सीपीआई डेटा आएगा, ठीक है, वो 12 तारीख को आएगा, ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर को शाम को रिलीज होगा। तो प्रोबेबली आप न्यूज़पेपर में इसको 13 तारीख के दिसंबर के न्यूज़ में आप देख पाओगे। तो तब आप इस बेस वर्ड को जब पढ़ोगे आप मेरे इस लेक्चर को याद करोगे फ्रेंड्स।
जाने से पहले मैं आपको ये भी बता दूं, अब क्योंकि जो inflation का डेटा है इंडिया में मंथ ऑन मंथ आता है, राइट, तो इसको मंथ ऑन मंथ भी कर सकते हैं। सिर्फ ये करंट ईयर के जगह से करंट मंथ कर देंगे और लास्ट ईयर के जगह से लास्ट मंथ का लिख देंगे और यहाँ पे भी लास्ट मंथ लिख देंगे, तो ये मंथ ऑन मंथ भी कैलकुलेट हम कर सकते हैं। With this, let's meet in some other lecture and always remember, ixamBee helps prepare you 50% faster, right?